Hello my dear friends, welcome to my channel Wisdom Knowledge. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ प्रो सेक्शन के chapter one a girl with a basket के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। तो ये चैप्टर लिखा है विलियम सी डगलस ने। चलिए हम अपना फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, who were these children selling basket, कि ये जो बच्चे टोकरियाँ बेच रहे हैं वो कौन है। तो हम इसका आंसर देख लेते हैं। These were refugee children, मतलब कि ये जो बच्चे हैं वो शरणार्थियों के बच्चे हैं। When partition between India and Pakistan were decreed, जब इंडिया मतलब कि भारत और पाकिस्तान के बीच में बंटवारा हुआ था तो thousand of people pulled up their roots and change their route या रेजिडेंस। तो वहाँ से जब बंटवारा के टाइम पे वहाँ पे बहुत सारे लोग थे जिन्होंने पाकिस्तान को छोड़कर इंडिया को ज्वाइन किया, मतलब कि वो पाकिस्तान को छोड़कर इंडिया में रहने के लिए आए। तो ये जो बच्चे थे जो टोकरियाँ बेच रहे थे वो उन्हीं के बच्चे थे। तो these children selling basket were sons and daughter of these refugees. तो चलिए हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। I hope आपको मेरा ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number two, where was the writer going? जो राइटर थे, जो विलियम सी डगलस थे, वो कहाँ जा रहे थे? तो the writer was going to Ranikhet through via Bareilly to meet Pandit Nehru. तो जो राइटर थे वो बरेली से रानीखेत जा रहे थे। आप थ्रो भी लिख सकते हो या वाया भी लिख सकते हो। तो जो राइटर थे वो बरेली से रानीखेत जा रहे थे पंडित नेहरू से मिलने के लिए। ओके, I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। चलिए हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। What were the children selling at a railway station according to the writer? Why were they doing so? तो जो बच्चे थे जो रेलवे स्टेशन पर हम्म, सामान बेच रहे थे तो वो क्या बेच रहे थे और where were they doing so, और वो ये क्यों कर रहे थे? तो हम इसका आंसर देख लेते हैं। The children were selling hand woven reed basket and fans at a railway station. जो बच्चे थे वो हाथ से बनाई हुई टोकरियाँ और कुछ हाथ से बनाए हुए पंखे बेच रहे थे रेलवे स्टेशन पे। They were doing so for a living. वो इस, वो अपनी आजीविका का पालन पोषण करने के लिए ये बेच रहे थे। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, what force the writer to buy the little girl's basket? कि राइटर को क्या मतलब कि प्रेरित हुआ, क्या उस किस किसने प्रेरित किया उस छोटी बच्ची की टोकरी को लेने के लिए? तो इसका आंसर है the writer wanted to help the little girl but he could not buy more articles. मतलब कि राइटर जो था, मतलब कि विलियम सी डगलस थे, उन्होंने पहले से ही बहुत सारे लोगों से ये टोकरियाँ और अच्छे अच्छे सामान ले रखे थे। तो जब ये टोक ये लड़की जो है वो बाद में आई थी, तो वही यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो राइटर थे वो तो इस छोटी लड़की के हेल्प करना चाहते थे, लेकिन उनके पास और जगह नहीं थी कि वो और सामान खरीद सके। So he gave her gratuity as substitute but he return it. तो उन्होंने सोचा, मतलब कि उन्होंने कुछ दया करके उसको कुछ रुपए दे दिए, लेकिन उस लड़की ने उन्हें वो वापस कर दिए।
And so he had bought her basket. तो जब उस लड़के ने उन्हें वो जो भी उन्होंने दिया था दान के रूप में वो वापस कर दिया, तो राइटर ने सोचा चलो मैं ख़रीद ही लेता हूँ एज मतलब कैसे। तब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, why did million of people leave Pakistan? कि जो मिलियंस पीपल थे उन्होंने पाकिस्तान क्यों छोड़ा? तो million of people left Pakistan and came to India for a fear of religious fanaticism. जो बहुत सारे मतलब कि मिलियन थाउजेंड हज़ारों करोड़ों लोग थे उन्होंने पाकिस्तान छोड़ दिया क्योंकि वहाँ पे जो धार्मिक सहिष्णुता थी वो बहुत बढ़ गई थी। इस वजह से उस पाकिस्तान और इंडिया के बीच में बंटवारा हो गया और बहुत सारे पाकिस्तानियों ने पाकिस्तान को छोड़कर इंडिया में रहने का निश्चय कर लिया। तो हमारा लास्ट क्वेश्चन है, why did the girl not accept the money as charity? कि वो जो लड़की थी छोटी सी, उसने वो जो लेखक ने उसे एक चैरिटी मतलब कि दया, दया के रूप में जो रुपए दिए थे तो वो क्यों नहीं उसने एक्सेप्ट किए या स्वीकार किए? तो इसका आंसर है the the girl did not accept the money as charity because she was a self respected girl. कि वो लड़की जो थी वो बहुत ही आत्मसम्मानी लड़की थी, वो बहुत ही सेल्फ रिस्पेक्टेड थी, इसलिए उसने जो राइटर ने रुपए दिए थे दया के रूप में उसने उसे स्वीकार नहीं किया, अस्वीकार कर दिया। सो, यही हमारे कुछ इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि ख़त्म हो गया। सो, अगर जो आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। Thanks, bye bye. Hello my dear friends, welcome to my channel Wisdom Knowledge. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ प्रोज सेक्शन के chapter one a girl with a basket के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। तो ये चैप्टर लिखा है विलियम सी डगलस ने। चलिए हम अपना फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है who were these children selling basket? कि ये जो बच्चे टोकरियाँ बेच रहे हैं वो कौन है? तो हम इसका आंसर देख लेते हैं। These were refugee children, मतलब कि ये जो बच्चे हैं वो शरणार्थियों के बच्चे हैं। When partition between India and Pakistan were decreed, जब इंडिया मतलब कि भारत और पाकिस्तान के बीच में बंटवारा हुआ था तो thousand of people pulled up their roots and change their route या रेजिडेंस। तो वहाँ से जब बंटवारा के टाइम पे वहाँ पे बहुत सारे लोग थे जिन्होंने पाकिस्तान को छोड़कर इंडिया को ज्वाइन किया, मतलब कि वो पाकिस्तान को छोड़कर इंडिया में रहने के लिए आए। तो ये जो बच्चे थे जो टोकरियाँ बेच रहे थे वो उन्हीं के बच्चे थे। तो these children selling basket were sons and daughter of these refugees. तो चलिए हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। I hope आपको मेरा ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number two, where was the writer going? जो राइटर थे, जो विलियम सी डगलस थे, वो कहाँ जा रहे थे? तो the writer was going to Ranikhet through via Bareilly to meet Pandit Nehru. तो जो राइटर थे वो बरेली से रानीखेत जा रहे थे। आप थ्रो भी लिख सकते हो या वाया भी लिख सकते हो। तो जो राइटर थे वो बरेली से रानीखेत जा रहे थे पंडित नेहरू से मिलने के लिए। ओके, I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। चलिए हम आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। What were the children selling at a railway station according to the writer? Why were they doing so? तो जो बच्चे थे जो रेलवे स्टेशन पर हम्म, सामान बेच रहे थे तो वो क्या बेच रहे थे और where were they doing so और वो ये क्यों कर रहे थे? तो हम इसका आंसर देख लेते हैं। The children were selling hand woven reed basket and fans at a railway station. जो बच्चे थे वो हाथ से बनाई हुई टोकरियाँ और कुछ हाथ से बनाए हुए पंखे बेच रहे थे रेलवे स्टेशन पे। They were doing so for a living. वो इस, वो अपनी आजीविका का पालन पोषण करने के लिए ये बेच रहे थे। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, what force the writer to buy the little girl's basket? कि राइटर को क्या मतलब कि प्रेरित हुआ, क्या उस किस किसने प्रेरित किया उस छोटी बच्ची की टोकरी को लेने के लिए? तो इसका आंसर है the writer wanted to help the little girl but he could not buy more articles. मतलब कि राइटर जो था, मतलब कि विलियम सी डगलस थे, उन्होंने पहले से ही बहुत सारे लोगों से ये टोकरियाँ और अच्छे अच्छे सामान ले रखे थे। तो जब ये टो ये लड़की जो है वो बाद में आई थी, तो वही यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो राइटर थे वो तो इस छोटी लड़की की हेल्प करना चाहते थे, लेकिन उनके पास और जगह नहीं थी कि वो और सामान खरीद सके। So he gave her gratuity as substitute but he return it. तो उन्होंने सोचा, मतलब कि उन्होंने कुछ दया करके उसको कुछ रुपए दे दिए, लेकिन उस लड़की ने उन्हें वो वापस कर दिए। And so he had bought her basket. तो जब उस लड़की ने उन्हें वो जो भी उन्होंने दिया था दान के रूप में वो वापस कर दिया, तो राइटर ने सोचा चलो मैं ख़रीद ही लेता हूँ एज मतलब कैसे। तब हमारा <laughs> नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, why did million of people leave Pakistan? कि जो मिलियंस पीपल थे उन्होंने पाकिस्तान क्यों छोड़ा? तो million of people left Pakistan and came to India for a fear of religious fanaticism. जो बहुत सारे मतलब कि मिलियन थाउजेंड हज़ारों करोड़ों लोग थे उन्होंने पाकिस्तान छोड़ दिया क्योंकि वहाँ पे जो धार्मिक सहिष्णुता थी वो बहुत बढ़ गई थी। इस वजह से उस पाकिस्तान और इंडिया के बीच में बंटवारा हो गया और बहुत सारे पाकिस्तानियों ने पाकिस्तान को छोड़कर इंडिया में रहने का निश्चय कर लिया। तो हमारा लास्ट क्वेश्चन है, why did the girl not accept the money as charity? कि वो जो लड़की थी छोटी सी, उसने वो जो लेखक ने उसे एक चैरिटी मतलब कि दया, दया के रूप में जो रुपए दिए थे तो वो क्यों नहीं उसने एक्सेप्ट किए या स्वीकार किए? तो इसका आंसर है the the girl did not accept the money as charity because she was a self respected girl. कि वो लड़की जो थी वो बहुत ही आत्मसम्मानी लड़की थी, वो बहुत ही सेल्फ रिस्पेक्टेड थी, इसलिए उसने जो राइटर ने रुपए दिए थे दया के रूप में उसने उसे स्वीकार नहीं किया, अस्वीकार कर दिया। सो, यही हमारे कुछ इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि ख़त्म हो गया। सो, अगर जो आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। Thanks, bye bye.